हलो फ्रेंट्स आज हम इंग्लिश में सबसे पहले जो हमें सीखाया जाएगा वो है लाइनिंग सबसे पहले जो हम लाइनिंग में बनाएंगे वो है सबसे पहले स्टैंडिंग लाइन्स दूसरे नमबर पर हमारे पर स्लिपिंग लाइन्स तीसे नमबर पर जो हम line बनाएंगे वो है curve lines और चोथे नमबर पर जो हम line बनाएंगे उसे हम कहते हैं slanting lines standing lines जो होती है वो इस तरह से होती है बिल्कु सीधी and slipping line जो होती है वो आड़ी होती है और curve line थोड़ी घूमी हुई lines होती है और standing line जो होती है वो थोड़ी तिर्ची line होती है सबसे पहले हम सिखेंगे first standing line कैसे बनाई जाती है इस तरह से हम बच्चों को घर पर line बनाना सिखा सकते हैं हम देखेंगे कि हमने कुछ lines इस तरह से बनाई है इसमें हम बच्चों को इस तरह से दॉट बना कर सिखा सकते हैं हमने कुछ इस तरह से डॉट बना लिये हैं अब हम बच्चों को कहेंगे कि इंडॉट्स पे हमें क्या है Pencil Fairy है कुछ बच्चे छोटे होता है वो बिको सीधी लाइन नहीं कर पाता है थोड़ी तीरशी और आड़ी लाइन होगी पर कोई बात नहीं धीरे धीरे जैसे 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 प्रैक्टिस में आएगा वैसे वो अपनी लाइन सीधी कर लेंगी फिर हम इने बच्चों को दो डॉट्स देने लग जाएंगे जैसे जैसे उनकी प्रैक्टिस होती ही जाएगी दो डॉट्स में हम बच्चों को स्लिप स्टैंडिंग लाइन बनाना सिखाएंगे यह बहुत ही आसान तरीका है बच्चों को लाइन बनाने का और सिखाने का इस तरह से आप घर पर भी इसे बच्चों को वॉखशीट या वॉख बुक में आप घर पे पाथके इसे करवा सकते हैं वाज़ेश एजीली वन पीज टू पेज इसे घर पर डेली घर पर कर सकते हैं नेक्स्ट हमारे पर जो लाइनिंग हो है वो है स्लिपिंग लाइन लाइन जो है वो है आड़ी लाइन इस तरह से यह हमारी है स्लिपिंग लाइन इससे भी हम इस तरह से डॉट्स बनाकर बच्चों को दे सकते हैं ताकि वो इन्हें आसानी हो बनाने में बच्चे डॉट्स पर इसी तरह से धीरे धीरे पैंसिल फिरेंगे और उनकी स्लिपिंग लाइन बन जाएगी फिर जैसे जैसे प्रैक्टिस होती जाएगी हम उने दो दो डॉट्स में स्लिपिंग लाइन बनाना सिखाएगी स्लिपिंग लाइन थे ज़िए तरह से जीरे करिंछ अवस जीरे पalten स्लिपिंग moreन दो प्लीफ प्रवदार पिरे धिरे एसी जाएगी नेक्स्ट हमारे पास जो लाइनिंग है वो है कर्व लाइन्स थर्ड नमबर पर जो हमारे पास लाइन है वो है कर्व लाइन्स जो इस तरह से हैं घूमी हुई हम बच्चों को घर पर उनकी वर्पुक में इस तरह से डॉट्स बनाकर दे सकते हैं यह थोड़ा टफ होता है बट अगर हम उन्हें हाथ पकड़कर बनाना सिखाएं तो बच्चे इससे इजिली कर लेंगे कर दो लेंगे अब कुछ नहीं करना है स्टॉट करने इस तरह से पैंसल फिरते जाएंगे उन्हें हाथ पकड़कर हमें यह काम करवाना हुगा फर्स्ट ट्राइं फिर दीरे दीरे बच्छोंगी जैसे जिससे हैबिट होती जाएगी वो बनाना सीख जाएंगे एंड लास्ट हमारे पास जो लाइन है वो है स्लैंटिंग लाइन जिने हम आडी लाइन भी कह सकते हैं कुछ इस तरह से हम इस तरह से बच्छों के लिए कुछ टॉट्स बनाएंगे यह थोड़े तिर्चे हैं आप देखने हैं हम इस तरह से डॉट्स पर तिर्ची लैंग बनाएंगे कर देखने हम इस तरह से डॉट्स बना सकते हैं दो दो डॉट्स ताकि जो बच्छे हैं वो डॉट्स से डॉट्स मिलाना सीख जाएं और जब हमें यह लाइन्स बनाना आ जाएंगी उसके बाद हम इजीली हमारे जो अल्फा बिट्स हैं उन्हें बनाना सीख सकते हैं जैसे भी आप देख सकते हैं कि जो हम एफ और आपल बनाते हैं उसमें हमें जो हम एफ और आपल बनाते हैं उसमें हमें स्लैंटिंग लाइन की जरुट परती है और स्लिपिंग लाइन की जरुट परती है जैसे हम इसमें दो slanting line बनाएंगे एंड एक single slipping line बनाएंगे ऐसे ही B for ball के उंदर हम एक standing line बनाएंगे और दो half珂ry curve lines बनाएंगे ऐसे ही C जो है वो curve lines की तरह है same हमें वैसा ही बनाना है same वैसे ही हम जब D बनाएंगे तो उसमें एक standing line बनेगी एक curve line बनेगी ऐसे ही E for elephant जो बनेगा उसमें E में standing lines और 3 हमारे पास sleeping lines बनेगी next हमारे पास F for fish है उसमें हम एक standing line और दो sleeping line उसमें लेंगे G for gun में हम curve line, half standing lines, half sleeping lines and half standing lines यूज़ करके हम G को बना सकते हैं वैसे ही हमें H बनाने के लिए 2 standing lines और 1 sleeping line की जरत होगी next हम I for ice cream बनाने के लिए एक standing line और 2 half sleeping line का इस्तमाल करेंगे इस तरह से हम हमारे alphabet जो हैं वो complete कर सकते हैं इन line की मदद से झाने कु IL कर दो जे खबोगनोंμέनों, सकते हैं के मदद से का एक ह terrific झाल झाल